Hello friends, welcome to my channel. I am Chef GKB. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं industrial training के बारे में। industrial training क्या होता है, ये कितना लंबा होता है, क्या ये करना ज़रूरी है, आप industrial training में क्या करते हो और how to choose hotel, आप hotel कैसे चूज़ करेंगे। और लास्ट में सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, बहुत सारे लोग इसमें क्यों फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, क्यों इसको छोड़ते हैं, और बहुत सारे लोग आपको डराते भी हैं कि ये बहुत कठिन है, आपको वहाँ जाने से पहले आपके सीनियर्स बहुत सारे लोग इसके बारे में भी बोलते हैं कि एक बार आप industrial training करके आओ फिर आपको पता चलेगा, राइट। तो ये सारे डाउट आज क्लियर करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। बेल आइकन दबाने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। और लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपना जो भी रिव्यू है प्लीज़ लिखें, ताकि मेरे को एक मोटिवेट मिले कि मैं आपके लिए ऐसा वीडियो बनाते रहूँ। आइए आज का मेन टॉपिक शुरू करते हैं। What is industrial training in hotel management? Hotel management में industrial training क्या होता है? आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट होने के बाद आपका जब सेकेंड ईयर शुरू होता है तो आपको सिक्स मंथ के लिए हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में आपको ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है। ये दो बैच में होता है, एक समर बैच और एक विंटर बैच। तो आपको कोई एक बैच आपको एक बैच में आपको वहाँ पे भेजा जाएगा। तो ये आपको कंपलसरी करना ही है। सिक्स मंथ का ये ट्रेनिंग है, आपको इसको करना है। तो ये कितना लंबा होता है तो मैं आपको ये बता दिया कि ये सिक्स मंथ का होता है। क्या industrial training करना ज़रूरी है? ऑफ कोर्स ये ज़रूरी है। आगे आप कुछ भी करें लेकिन ये करना बहुत ज़रूरी है, आपको ये करनी है, क्योंकि आप इसमें रियल एक्सपीरियंस लेते हो इंडस्ट्री में जाके कि वहाँ पे कैसा काम होता है, कैसा इंडस्ट्री काम करती है। आपको इसके बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है और ये कंपलसरी है, तो आपको इसको ये करनी ही है। आप वहाँ पे क्या करते हो industrial training में? अगर आप जाते हो तो वहाँ पे आप क्या काम करते हो? मेरे को industrial training में कोई भेजेंगे तो मेरे को वहाँ पे जाके क्या काम करना होगा? तो ये बहुत सारे लोगों का भी ये एक डाउट रहता है। तो एक्चुअली हॉस्पिटल हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में hotel में क्या होता है कि चार प्रकार के वहाँ पे सेक्शन होता है: front office, housekeeping, food and beverage service और फूड प्रोडक्शन। तो इसमें से आपको कोई एक सेक्शन में आपको भेजा जाएगा। अगर आपको किचन में भेजते हैं तो किचन में आपको वहाँ पे शेफ से मिलेंगे। आप जाके वहाँ पे एक शेफ है, शेफ से आप मिलेंगे। शेफ आपको फिर वहाँ पे भी अलग अलग सेक्शन है किचन में जाने के बाद, जैसा इंडियन है, तंदूर है, कंटी है, कंटिनेंटल है, चाइनीज़ है, बहुत सारे हैं, राइट। तो आपको कोई एक डिपार्टमेंट में भेजेंगे।
माना कि आपको एक महीने के लिए आपको बोलेंगे कि आप इंडियन में काम करो और एक दूसरे महीने में आप चाइनीज में जाओ और बाकी डिपार्टमेंट में आपको भेजेंगे, राइट। तो आपको सिक्स मंथ में आपको अलग-अलग डिपार्टमेंट के बारे में नॉलेज वहाँ पे देंगे। ये होता है सिक्स मंथ का ट्रेनिंग, राइट। तो आपको अभी hotel कैसा चूज़ करना है, ट्रेनिंग तो करना है लेकिन वो ट्रेनिंग तो लेना ही है, कंपलसरी है, लेकिन hotel कैसे चूज़ करें। अगर आपका पहचान है, आपका कांटेक्ट में कोई है, कोई अच्छे शहर में है, बड़े शहर में है, या कोई बड़ा hotel में काम करता है, फाइव स्टार hotel में जो बहुत अच्छा चलता हो, तो उसमें अगर आप वहाँ से ट्रेनिंग लेंगे तो आपको रियल एक्सपीरियंस हो जाएगा। क्योंकि जो hotel ज़्यादा चलेंगे, जो hotel का एक नाम होगा, वो आपको बाद में जब भी आप जॉब में जाएंगे, जॉब इंटरव्यू के लिए जाएंगे, तो आपका एक सीवी में भी अच्छा एक hotel में से आप ट्रेनिंग लिया, ट्रेनिंग लिए, वहाँ का एक नाम होगा। लोग आपका जब सीवी देखेंगे तो वहाँ पे आ, आपका एक अच्छा ब्रांड का नाम होगा। तो एक नाम भी बहुत ज़रूरी होता है, इससे थोड़ा इफेक्ट ज़्यादा होता है और आपको भी रियल एक्सपीरियंस सीखने में बहुत ज़्यादा नॉलेज वहाँ पे मिलेगा। तो आप अगर हो सकेगा तो बड़ा hotel चूज़ कीजिए अपने तरह से। अगर आप नहीं कर सकते हो तो आपका कॉलेज का काम है कि वो आपको कहीं भी ट्रेनिंग के लिए भेजें, राइट। तो ये हो गया कि how to choose hotel. और सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपका सीनियर हमेशा डराते रहते हैं कि आपको एक बार industrial training करके आओ फिर पता चलेगा, तो ये सारे चीज़ बोलते हैं और आपका जो भी है उसके बारे में नेगेटिव बोलते हैं, आपको डरा देते हैं। तो मैं आपको आज रियल बताऊंगा कि industrial training में आपको जाने के बाद क्या काम करना रहता है वहाँ पे। क्या आपको चौदह पंद्रह घंटा की ड्यूटी करना पड़ती है, क्या आपको छुट्टी नहीं मिलती है, क्या आपको वहाँ पे गधा मजदूरी करना पड़ता है। तो ये सबका क्वेश्चन है। सबसे पहले तो आप ये बात समझिएगा, आप पहली बार कहीं पे जा रहे हो एज अ ट्रेनिंग, आपको वहाँ पे कुछ आप सीखने के लिए जा रहे हो, वो एक आपका रियल जॉब है। आप वहाँ पे आप जो जॉब करते हो सेम काम आपको वहाँ पे करना होगा, राइट। तो आप पहली बार तो आप अभी दसवीं पास किए, आपने आपने ट्वेल्थ पास किया, तो आपने इंजॉय किया बहुत, आप फ्रेंड्स के साथ रहे, आपने कभी जॉब नहीं किया, तो आपको पहली बार आप कोई भी नया जॉब में जाओगे तो आपको वहाँ पे अच्छा महसूस नहीं होगा, राइट। तो आपको पहली बार कुछ कोई लोग बोल रहे हैं कि ये काम करो तो वो काम करना पड़ रहा है, वो भी नौ दस घंटा, राइट। तो आपको इसमें क्या होता है कि आपको थोड़ा इसमें फ्रस्ट्रेटेड शुरू शुरू में होती है, लेकिन आपका जो इंटरेस्ट है, अगर आप एक शेफ बनना चाहते हो या आप मैनेजर बनना चाहते हो, आप जो भी वहाँ पे काम करना चाहते हो, आपका एक ड्रीम, वहाँ जाके आप एक देख सकते हो और आप एक्सपीरियंस ले सकते हो। ऐसा नहीं कि आपको चौदह पंद्रह घंटा का ड्यूटी करना पड़ता है, ब्रेक नहीं मिलता है, छुट्टी नहीं मिलता है, ये सब नहीं है। आपको अच्छे hotel में सब कुछ मिलता है, आपको नौ घंटा की ड्यूटी रहेगी, और हफ्ते में एक आपको छुट्टी मिलता है और आपको ब्रेक भी मिलता है। ऐसा नहीं कि नहीं मिलता है, लेकिन वहाँ के काम के हिसाब से कभी कभार आपको नौ घंटे के जगह दस घंटा, ग्यारह घंटा, बारह घंटा या चौदह पंद्रह घंटा भी डबल शिफ्ट भी आपको करना पड़ता है। ये मतलब हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री में कंपलसरी है। मतलब अगर कोई ड्यूटी में नहीं आता है तो आपको उनका भी काम करके जाना है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है कि हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री चलती है एक डिसिप्लिन में। क्योंकि अगर आपका आज 500 का पार्टी है तो आपको चार जन के लिए आपको बोला है कि ये टेबल सेट करना है, और कुछ कुक के लिए, कुछ शेफ़ के लिए वहाँ पे बोला है कि आपको एक मेनू दिया जाएगा और सेक्शन में कुछ आ, कुछ ही शेफ़ रहते हैं, तो वो सेक्शन में उस टाइम पे जिसका जिसका ड्यूटी है, अगर टाइम पे नहीं आया कि अगर वो लोग ने खाना नहीं पिकअप किया और सेटिंग बराबर नहीं लगाया तो वो पूरा ऑपरेशन उनका ख़राब हो जाएगा। तो ये डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है। एक ही चीज़ का ख्याल करना है कि आपको जो टाइम देंगे उस टाइम पे आके जो भी काम आपको रिस्पॉन्सिबल जो भी दिया है आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसको आपको अच्छे से करना है। That's it, एकदम सिंपल है। अगर आप दिल से करना चाहते हो, आप सेफ बनना चाहते हो, आप वहाँ पे कुछ काम करना चाहते हो, जो भी जो भी चार सेक्शन के बारे में मैंने बताया उस सेक्शन में से आपको कोई भी सेक्शन में आप आगे बढ़ना चाहते हो फ्यूचर में, तो आपके लिए एक रियल एक्सपीरियंस है कि वहाँ जाके आप ये सारी चीज़ देख सकते हैं, उसको आप अनुभव कर सकते हैं और सीख सकते हैं। डरने की कोई बात नहीं है, ये सब आपको आदत हो जाएगा तो बाद में आपको खुद ही सारी चीज़ें पता चलेगी, राइट। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।